तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं तीन डिफरेंट फ़ोन्स के बारे में और जो यहाँ पर मैंने फ़ोन पिक किए हैं, एक फ़ोन यहाँ पर जो है ओप्पो की तरफ से निकल कर आता है F twenty seven pro plus, second आपको मिल जाएगा ओप्पो का रेनो सीरीज का reno 11, थर्ड पोजीशन पे वीवो की तरफ से आने वाला Y two hundred pro. Price point obviously तीस हज़ार के अंदर के बजट के फ़ोन है, पच्चीस हज़ार और तीस हज़ार के बीच में सारे फ़ोन की कीमत आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर एक विशेष चीज़ है, reno 11 पर प्राइस ड्रॉप आ चुका है, तो ये फ़ोन अराउंड आपको अट्ठाईस हज़ार की कीमत में देखने को मिल जाएगा। तो बिल्कुल वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि क्या क्या डिफरेंसेस हैं, कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है, तो बिल्कुल वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देखें तो लेटेस्ट फोन अभी एफ सीरीज की तरफ से निकल कर आया है, ओप्पो का F twenty seven pro plus, बिल्कुल लेटेस्ट डिजाइन पर आपको देखने को मिल जाएगा। पीछे की तरफ ऐसा लेदर फिनिश आती है इस फोन की, सर्कुलर शेप में आपको कैमरा मॉड्यूल मिलता है, दो लेंस यहाँ पर कंपनी ने यूज करें। फोन का वेट यहाँ पर सबसे प्रीमियम चीज़ ये है कि फोन का वेट जो है काफ़ी लाइट है, 177 ग्राम का फोन है और इसमें आपको थिकनेस मिलती है 7.9 एम एम के साथ। तो फोन ऑब्वियसली काफ़ी यहाँ पर अच्छा बना है और ऑब्वियसली एक चीज़ यहाँ पर यह भी है कि ये फ़ोन जो है ड्यूरेबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा रिप्रेजेंट कर रहा है, because यहाँ पर काफ़ी मजबूत फ़ोन है और यहाँ पर आईपी रेटिंग जो है सिक्स नाइन के आपको देखने को मिल जाएगी। तो अगर पानी के अंदर भी आपका फ़ोन डूब जाता है तो इसमें आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती और ना ही इसके अंदर अगर फ़ोन ड्रॉप भी हो जाता है अगर अच्छी हाइट से भी, तो भी आपको स्क्रैच और डेंट के चांस इस फोन में देखने को नहीं मिलेंगे। reno 11 यहाँ पर बिल्कुल एक सुपीरियर डिजाइन के साथ ये फोन भी निकल कर आता है। लेटेस्ट कलर हमें इसमें देखने को मिला था, कुछ हेजेस एजेस आपको देखने को मिल जाती है फोन में, पीछे ग्लास यूज करा है कंपनी ने। कैमरा मॉडल आप देखें तो यहाँ पर एक इलिप्स शेप में आपको देखने को मिल जाएगा। तीन लेंसेज कंपनी ने डालकर दिए थे। फोन का वेट अगर देखें आप तो इस फोन का वेट आपको यहाँ पर मिल जाता है वन एटी टू ग्राम का। थिकनेस के मामले भी काफ़ी स्लिम है, सेवन पॉइंट फोर थ्री एमएम की थिकनेस है और थोड़े एजेस जो है राउंड शेप में आपको फ़ोन में यहाँ पर देखने को मिलती है, तो ग्रिप वगैरह काफ़ी अच्छी आपको फ़ोन में देखने को मिल जाएगी। लास्ट अगर बात करें Y two hundred pro, ये फ़ोन अराउंड पच्चीस हज़ार की कीमत में आ रहा है, लेकिन फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्लिम और स्लिक बनाए। ये भी वीवो ने काफ़ी अच्छा यहाँ पर पीछे ग्लास बैक दिया है कम बजट के फ़ोन में भी, और साथ साथ डिज़ाइन वाइज अगर बात करें दो कैमरा लेंस आपको रियर साइड पर देखने को मिल जाती हैं। फ़ोन ये भी काफ़ी स्लिम ट्रिम है। इस फ़ोन का वेट आपको मिलता है नॉर्मल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा वन एटी सेवन ग्राम का, सेवन पॉइंट फाइव एम के एम एम के थिकनेस के साथ। मेन अंदर के फीचर्स की बात की जाए तो first of all display quality आपको सभी फोन का सिमिलर यहाँ पर थ्री डी कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। तो अभी बिल्कुल ट्रेंड यही है, सभी फोन आपको कर्व डिस्प्ले मिलते हैं और इससे आपको जो वीडियो का एंगल व्यू है वो किसी भी एंगल से आप अगर वीडियो प्ले करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक व्यू देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एक चीज़ ये निकल कर आती है कि फ़ोन के अंदर आपको सभी में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ करता है, जिसमें आपको स्मार्ट रिफ्रेश रेट का ऑप्शन भी सेटिंग में जाकर आप चेंज कर सकते हैं। तो बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन भी आपको सभी फ़ोन में देखने को मिल जाता है। और 6.78 इंच का डिस्प्ले आपको फ्रंट में दिया है, बेजल्स और चेन के साइज ना के बराबर है। और डिफरेंट यहाँ पर क्रिएट होता है पिक ब्राइटनेस से कि आउटडोर में अगर फोन लेकर अगर आप यूज़ करेंगे तो किसमें ज़्यादा बेटर ब्राइटनेस मिलती है। तो यहाँ पर अगर बात करें ओप्पो के F twenty seven pro plus की, तो यहाँ पर इसके फ़ोन के अंदर आपको नाइन हंड्रेड फिफ्टी निट्स का पिक ब्राइटनेस मिलता है, जो आउटडोर के लिए काफ़ी सफिशियंट है। अच्छी ब्राइटनेस आपको फ़ोन के डिस्प्ले में देखने को मिल जाएगी। सेकंड जो बीच में reno 11 है, इस फोन के अंदर भी आपको यहाँ पर जो है एट हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस मिलता है। और लास्ट अगर देखें Y two hundred pro के अंदर, तो इस फोन के अंदर आपको यहाँ पर तेरह सौ निट्स का पिक ब्राइटनेस मिलता है, जो कि वीवो की खास स्पेशल चीज़ है कि काफ़ी ज़्यादा पिक ब्राइटनेस आपको फ़ोन मिलती है। तो आप आउटडोर में ले जाकर फ़ोन को ईजी वे में यूज़ कर सकते हैं। पिक्सल डेंसिटी फ़ोन के अंदर अगर देखें थ्री नाइन्टी पर बेस्ड आता है ओप्पो का फ़ोन। और उसी के साथ अगर reno 11 की बात करी जाए तो यहाँ पर इस फोन के अंदर भी 394 का आपको पीपीआई देखने को मिल जाएगा और पिक्सल डेंसिटी Y200 Pro के अंदर यहाँ पर 388 के साथ आपको देखने को मिल जाती है। Screen to body ratio similar सा आता है 93% के साथ, सभी फोन के अंदर यहाँ पर सिमिलर सी ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। प्रोटेक्शन की अगर बात करें तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको इन दो फोन मिलता है, लेकिन यहाँ पर खास स्पेशल चीज़ जो है वो बिल्टअप क्वालिटी अगर देखें तो वाइट ओप्पो के F27 Pro Plus के अंदर आती है, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट मिलता है, जो कि काफ़ी यहाँ पर हार्डनेस को क्रिएट करता है फोन के अंदर, मतलब किसी भी तरह के स्क्रैच वगैरह चांस इसमें काफ़ी ज़्यादा कम बनते हैं। कैमरे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात की जाए तो आप देखते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा बेटर लेंस अगर देखा जाए तो oppo reno 11 में नजर आ रहा है, बिकॉज तीन लेंस मिलते हैं इस फोन के अंदर। आपको जो प्राइमरी लेंस मिलता है इस फोन के अंदर वो यहाँ पर दिख जाएगा पचास मेगा पिक्सल का, जो कि बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेसर सेंसर के साथ आता है, जिसमें आपको सोनी का एल वाई टी सिक्स हंड्रेड का सपोर्ट मिलता है। सेकंड यहाँ पर थर्टी टू मेगा पिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस मिलता है, जो पोर्ट्रेट को स्पेशल यहाँ पर बनाने के लिए डाला गया है। थर्ड यहाँ पर एक एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है जो वन वन टू डिग्री तक फील्ड ऑफ व्यू कवर करेगा। तो नो डाउट काफ़ी अच्छा यहाँ पर पूरा कॉम्बो पैक आपको कैमरा सेंसर में डालकर दिया है। फ्रंट सेल्फी सेंसर की बात करें तो इस फोन के अंदर आपको फ्रंट सेल्फी में भी थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर देखने को मिल जाने वाला है। बाकी अगर Oppo F27 Pro Plus की बात करें, दो लेंसेज आते हैं as a normal, sixty four megapixel का प्राइमरी लेंस है इस फोन के अंदर और दो मेगापिक्सल का एक पोर्ट्रेट लेंस है जो आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ सपोर्ट में देखने को मिल जाएगा। एलईडी फ्लैश आपको नीचे की तरफ मिलती है। वहीं अगर देखा जाए Y two hundred Pro, इस फोन में भी आपको दो लेंसेज मिलते हैं। यहाँ पर इसकी बात करें तो आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस मिलता है जो कि ओ I S पर बेस्ड आता है और टू मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस इस फोन में देखने को मिल जाने वाला है। तो खास चीज़ यहाँ पर ज़्यादा सेंसर अच्छे बेटर वाले आपको रे, reno 11 में नजर आ रहे हैं। वीडियो रेजोल्यूशन कैपेसिटी की बात करें तो आप यहाँ पर देखते हैं फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप यहाँ पर ओप्पो के दोनों फोन में जा सकते हैं, बट वीवो में आपको one zero eight zero sixty F P S से काम चलाना पड़ेगा। फोर के सपोर्ट यहाँ पर ये फोन नहीं करता है। अल्ट्रा स्टडी मोड वगैरह आपको मिल जाएगा। बाकी ये दो फोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्मूथ क्रिएट होती है वीडियोस ओप्पो के फोन के अंदर। ओवरऑल अगर कुछ स्पेशल चीज़ की बात करें तो पोर्ट्रेट्स आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ मिल जाते हैं। यहाँ पर वीवो के अंदर कुछ स्पेशल चीज़ें हैं, जैसे सभी फोन्स के अंदर आजकल माइक्रो मूवी के नाम से आपको जो है स्पेशल फीचर मिल जाएगा, जिससे मिनी व्लॉग वगैरह डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हैं आप। बाकी वीडियो के अंदर टू एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट के साथ साथ आप टेन एक्स सपोर्ट यहाँ पर मिल जाएगा आपको। पोर्ट्रेट के अंदर टू एक्स ऑप्टिकल जूम है, नाइट मोड वगैरह आपको मिलता है। मोर वाले ऑप्शन में अगर देखा जाए तो हाईलाइटेड चीज़ें हैं यहाँ पर, इसके अंदर भी सुपर मून का सपोर्ट मिल जाएगा, स्लो मोशन वगैरह है, ड्यूअल वीडियो का भी ऑप्शन आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर मोर वाले ऑप्शन अगर ओप्पो के फोन की बात करें, सिमिलर सा इंटरफेस आता है, वही ड्यूअल वीडियो मोड वगैरह मिल जाएगा आपको, नाइट मोड वगैरह भी है, पेनोरेमा वगैरह डायरेक्टली आप इस फोन के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। और सेल्फी सेंसर की अगर बात करें Oppo F27 Pro Plus की, तो यहाँ पर इस फोन के अंदर एज नॉर्मल सेल्फी सेंसर मिलता है आठ मेगापिक्सल का, और फ्रंट साइड से आप यहाँ पर जो है एज अ नॉर्मल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं वन जीरो एट जीरो के सपोर्ट के साथ। बाकी अगर यहाँ पर देखा जाए तो वीडियो के मामले में आपको यहाँ पर one zero zero thirty F P S का सपोर्ट मिलता है, फोर के या सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट आपको फ्रंट पे देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पर oppo reno 11 ये थोड़ा सा बेटर वर्क करता है कि आपको यहाँ पर फ्रंट साइड में अगर देखा जाए तो आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप इसके अंदर फ्रंट सेल्फी सेंसर में जा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा वर्क ओप्पो ने अपने फ़ोन में किया है। बाकी इसके अंदर one zero eight zero thirty F P S का support plus seven twenty thirty F P S पर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। पोर्ट्रेट्स वगैरह फ्रंट साइड पर भी सिमिलर से मिलते हैं। और उसी के साथ अगर यहाँ पर हम बात करें वीवो के फ़ोन की, तो इस फ़ोन के अंदर तो वीडियो वगैरह आप नॉर्मल यहाँ पर फ्रंट साइड पर क्रिएट कर सकते हैं।
इसके अंदर आपको one zero eight zero thirty F का लास्ट हाई रेजोल्यूशन कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। तीनों फोन में अगर साउंड क्वालिटी अगर टेस्ट की जाए तो आप यहाँ पर एक चीज़ देखते हैं, डिफरेंट यहाँ पर क्रिएट करता है Oppo Reno 11, because यहाँ पर ड्यूल स्पीकर डालकर दिया है कंपनी ने, ये काफी अच्छा वर्क हमें देखने को मिलता है। बाकी थ्री हंड्रेड परसेंट तक यहाँ पर ऑडियो को इनहेंस कर सकते हैं आप ओप्पो के F twenty seven pro plus में, लेकिन वीवो के वाई टू हंड्रेड में आपको सिंगल मोनो स्पीकर से आपको काम चलाना पड़ेगा। एज अ नॉर्मल आपको साउंड क्वालिटी इस फोन के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो ऑब्वियसली साउंड के मामले में भी reno 11 काफी अच्छा बेटर वर्क आपके सामने करता है। परफॉर्मेंस क्वालिटी की अगर बात करें तो यहाँ पर ओप्पो के फोन में कलर ओएस यूआई सिस्टम आता है, वीवो के फोन में फंटच ओएस आपको सिस्टम देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट प्रोसेसर आते हैं यहाँ पर, एंड्रॉइड वर्जन बिल्कुल लेटेस्ट है। उसी के साथ साथ अगर यहाँ पर प्रोसेसर क्वालिटी की बात करें तो मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन जीरो फाइव जीरो का सपोर्ट मिलता है आपको Oppo F twenty seven pro plus में। reno 11 में MediaTek Dimensity seven zero five zero similar सा प्रोसेसर मिलता है और उसी के साथ स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव के सपोर्ट के साथ वाई टू हंड्रेड प्रो में आपको ये चीज़ देखने को मिल जाती है। रैम एक्सपेंशन का सपोर्ट सभी फोन में दिया है, आप अपने हिसाब से रैम को यहाँ पर एक्सटेंड कर सकते हैं और L P D R four X support आपको सभी फोन में देखने को मिल जाएगा। U F S storage type three point one पर बेस्ड आता है। बाकी यहाँ पर अगर एक चीज़ यहाँ पे ये भी है कि इंटरफेस अगर आप कलर ओएस और फनटच ओएस की बात करें तो आपको ब्लोटवेयर एप्लीकेशन भर भर के मिलते हैं, लेकिन यूआई सिस्टम चेंज है तो ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा स्मूथ वर्क करता है और ऊपर से भी आपका पैनल वगैरह काफ़ी डिफरेंट सा क्रिएट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दो, अगर देखें Oppo F twenty seven pro plus में तो वाईफाई सिक्स पर भी ये फोन बेस्ड आता है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इस फोन के अंदर फाइव पॉइंट थ्री पर बेस्ड आ जाएगी। और यहाँ reno 11 में भी आपको वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिलता है और यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फाइव पॉइंट थ्री पर बेस्ड आती है। वीवो के फोन के अंदर देखें आप तो इस फोन के अंदर भी वाईफाई सिक्स का सपोर्ट आपको मिल जाएगा और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फाइव पॉइंट वन पर बेस्ड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। तो नो डाउट आपको कनेक्टिविटी भी मिलती है सभी फोन के अंदर बेस्ट वाली। बाकी फाइव जी की सपोर्ट आपको सभी फोन यहाँ पर फाइव जी पर बेस्ड आते हैं। बैटरी के रिगार्डिंग अगर बात की जाए तो सभी फोन काफी स्लिम और स्लीक बनाए हैं, लेकिन फिर भी बैटरी आपको काफी बड़ी मिल जाती है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है आपको ओप्पो के F twenty seven pro plus में, जो कि चार्जर कैपेसिटी इसमें बॉक्स में आ जाएगा। सिक्सटी सेवन वोट का चार्जर दिया है, टाइप सी पोर्ट के साथ ये फोन आता है। ऊपर की तरफ अगर देखें तो नॉइस कैंसिलेशन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। I R blaster का सपोर्ट इस फोन में देखने को नहीं मिलेगा। और ओप्पो का reno 11 ये फ़ोन भी काफ़ी बेस्ट आता है। इसके अंदर भी एक बड़ी सी बैटरी मिलती है आपको पाँच हज़ार एम एच के साथ। सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर इसमें भी आपको बॉक्स में अवेलेबल है। टाइप सी पोर्ट के साथ ये फोन आता है। ऊपर की तरफ आपको आईआर ब्लास्टर का सपोर्ट मिलता है, प्लस ड्यूअल स्पीकर दिया है और नॉइस कैंसिलेशन का सपोर्ट भी ऊपर की तरफ ही देखने को मिल जाता है। Third one Y two hundred pro, ये फोन सबसे ज़्यादा स्लिम और लाइट वेट यहाँ पर निकल कर आता है। फिर भी इसमें बड़ी सी बैटरी मिलती है आपको पाँच हज़ार एम पी की। साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो है एक फोर्टी फोर वाट का चार्जर बॉक्स में अवेलेबल है और इसी के साथ टाइप सी पोर्ट है। ऊपर की तरफ आपको नॉइस कैंसिलेशन का सपोर्ट मिल जाएगा। आईआर ब्लास्टर का सपोर्ट इस फोन में भी देखने को नहीं मिलने वाला है। तो बात कर अराउंड प्राइस पॉइंट के तो ओप्पो का F twenty seven pro plus around अट्ठाईस हज़ार की कीमत में आता है, आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी। reno 11 भी यहाँ पर जो है अब अट्ठाईस हज़ार की कीमत में आपको मिल जाएगा, आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट। बट डिफरेंस ऑब्वियसली आपके सामने है, काफ़ी अच्छी चीज़ें हमें ओप्पो के reno 11 मिल जाती है कंपेयर ओप्पो के F twenty seven pro plus के रिगार्डिंग। तो आप अगर फोन परचेस करते हैं ओप्पो का reno 11 तो इसमें काफ़ी अच्छी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर बजट पच्चीस हज़ार की कीमत का है तो वाई टू हंड्रेड प्रो भी आपके सामने एक बेस्ट ऑप्शन है। इस फोन में भी आपको बैक में डिज़ाइन वगैरह और परफॉर्मेंस वगैरह काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, तो ये चीज़ भी आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करिएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।